दुनिया में सबसे बड़े सांप, सबसे बड़ी परजाती सांपों में एनाकॉंडा मानी जाती है। लेकिन इस परजाती के सांप को देखना आज कल बहुत ही मुश्किल हो गया है। तो दोस्तों आज हम आपको ऐसी ही दुनिया के सबसे विशाल काये सापों के बारे में बताएंगे जिनने देखकर आपके होश उड़ जाएंगे। निया नमेरे दोस्तों से दरखासत है कैनिमल्स वेली को सबस्क्राइब करते हुए साथ मजूद बेल के आइकन को भी दबा देएं। कांगो स्नेक साल 1993 में दुश्या विदोश के दुरान बेलजियम के फाइटल हली कैप्टर के एक पाइलिट ने मिशन से वापस आते समय अफरीका के कांगो देश के जंगल में एक बहुत बड़ा जीव रिंगते हुए देखा। जब तक वो इस जीव को सही से देख पाते इनका प्लेन हली कैप्टर आगे निकल चुका था। इसलिए उस जगा से पाइलिट ने अपने हली कैप्टर को वापस गुमाया तो उन्होंने देखा कि ये जीव असल में एक बहुत बड़ा सांप था। उन्होंने उंचाई से कुछ फोटो लिये फिर उन्होंने इसे और करीब से देखने के लिए और फोटो घेंचने के लिए अपनी हली कैप्टर को का मौँचाई पर उड़ाने का फैसला किया लेकिन जैसे ही वो अपने हली कैप्टर से सांप के करीब पहुंचे तो सांप ने इनके हली कैप्टर प 33 विट एनाकॉंडा अब तक दुनिया में पाए गए सबसे बड़े एनाकॉंडा में से एक था। इस एनाकॉंडा को बराजील में एक साइट कंस्ट्रक्शन के दुरान देखा गया था। जब वहां खड़ी एक अमारत को गिराया गया तो वहां गिरा मलवा अपने आप हिलन लगा। जब मजदूर आगे बड़े तो ने एक बहुत ही बड़ा एनाकॉंडा दिखाई दिया जिसे देखने के बाद वो सबी दूर भागने लगे। वहीं कंस्ट्रक्शन साइट पर मौजूद एंजिनियर्स ने बड़ी सोश-बूश से साप की पूँच को बाद कर एक उटाई 31 बाए 2 फिट थी और वजन लग भग 400 किलो था लेकिन ये साब मलवा गिरने और इसके बाद क्रेन से उठाए जाने के वेज़ें से जिन्दा नहीं बाच सका। लेकिन हमें ये याद दिलाता है कि परिक्त्री जी रचना कितनी अद्बत और अनोखी है। तो नाज